अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं summer special custard ice cream की रेसिपी। ये जो आइसक्रीम है इतनी टेस्टी बनती है और सिर्फ दो से तीन चीज़ों में ये आइसक्रीम बनकर रेडी होती है। ना इसमें हमें कंडेंस मिल्क की ज़रूरत है, ना मिल्क पाउडर की ज़रूरत है, ना जीएमएस पाउडर की ज़रूरत है, ना एमसीएम पाउडर की ज़रूरत है। बिना किसी बाहर के ख़र्चे के हम घर ही में दो से तीन चीज़ों से ये आइसक्रीम बनाकर रेडी कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर हम अपनी किचन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि हमें आइसक्रीम के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर एक मोटे तले की कढ़ाई रखेंगे और उसमें हम मिल्क ले लेंगे। हम यहाँ पर लगभग साढ़े सात सौ मिली मिल्क लेंगे, यानी यहाँ पर आधा लीटर से ज़्यादा है, एक लीटर से कम हम मिल्क लेंगे। इसमें सौ ग्राम हम चीनी डालेंगे। चीनी डालने के बाद में इस एक स्पैचुला से अच्छी तरीके से मिल्क और चीनी को मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में मिल्क को उबाल आने के लिए गैस पर रख देंगे। जब तक कि मिल्क में बॉईल आता है तब तक हम क्या करेंगे, एक छोटा सा बाउल लेंगे और उसमें टू टेबल स्पून कस्टर्ड लेंगे। यहाँ पर टू टेबल स्पून कस्टर्ड लेना है, उससे ज़्यादा भी नहीं लेना, उससे कम भी नहीं लेना। और फिर इसमें टू टेबल स्पून जितना मिल्क डाल और एक स्पून से कस्टर्ड को और मिल्क को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हम इतनी अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि इसमें जितने भी लम्स हैं वो सारे लम्स निकल जाए। अगर लम्स नहीं निकलेंगे तो जो कस्टर्ड है पकने में थोड़ा सा कच्चा रह जाएगा और जब आइसक्रीम बनेगी तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसलिए हमें जो कस्टर्ड और मिल्क है उसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद में फिर हम क्या करेंगे, जो मिल्क में बॉईल आता है ना, तो बॉईल आने के बाद में पाँच से सात मिनट मिल्क को अच्छी तरीके से पकने देंगे ताकि जो मिल्क है अच्छी तरीके से थिक हो जाए। मिल्क को जो है हमें थोड़ा थिक करना है। पाँच से सात मिनट मिल्क अच्छी तरीके से पकेगा तो थोड़ा थिक हो जाएगा। हमें ज़्यादा थिक नहीं करना कि जो मिल्क है उसे आधे को आधा पकाना है और रखना है, ऐसा नहीं। पाँच से सात मिनट या सात से दस मिनट हमें मिल्क को अच्छी तरीके से पकाना है ताकि मिल्क थोड़ा अच्छी तरीके से थिक हो जाए। हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ थोड़ा ही पकाना है। जो मिल्क की कंसिस्टेंसी है तो थोड़ी सी क्रीमी हो जाए, थोड़ी सी थिक हो जाए। अब हम क्या करेंगे, मिल्क में अच्छे तरीके से बॉईल भी आ चुका है और पक भी चुका है। अब हम धीरे धीरे करके इसमें कस्टर्ड डालेंगे और स्पैचुला मिल्क में घुमाते रहेंगे ताकि जो कस्टर्ड डालेंगे हम और इसमें लम्स ना पड़ जाए कस्टर्ड की वजह से। अगर हम कस्टर्ड डालेंगे और स्पैचुला नहीं घुमाएंगे ना तो इसमें लम्स हो जाएंगे। तो हम आधा कस्टर्ड का जो बैटर है वो बना हुआ पहले आधा डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में फिर से हम आधा कस्टर्ड डालेंगे और फिर इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। और अभी गैस की जो फ्लेम है अभी स्लो पर रखेंगे हम और फिर स्लो फ्लेम पर ही हम कस्टर्ड को फिर से पाँच से सात मिनट अच्छे तरीके से पकने देंगे। देखिए गाइस, यहाँ पर जो कस्टर्ड में बबल्स आ रहे हैं ना, इस कंसिस्टेंसी में हमें जो गैस है इसका फ्लेम बंद कर देना है। बस इतना हमें पकाना है और फ्लेम बंद कर देना है। और इसे एक घंटे के लिए हम फ्रीज़ में ठंडा होने के लिए रखेंगे। फ्रीज़र में नहीं रखना, हमें फ्रीज़ में ही ठंडा होने के लिए रखेंगे। अब जब तक कस्टर्ड ठंडा हो तब तक हम एक बाउल लेंगे और 200 ग्राम व्हिपिंग क्रीम लेंगे। ये जो क्रीम है हम व्हिपिंग क्रीम भी यूज़ कर सकते हो, जो हमारे घर की मलाई होती है हम वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन व्हिपिंग क्रीम से है ना तो बहुत ही अच्छी क्रीमी भी होती है और बहुत ही टेस्टी भी बनकर होती है। तो हम व्हिपिंग क्रीम लेंगे 200 ग्राम और इसे अच्छी तरीके से इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे। इसमें इलेक्ट्रिक बीटर जो होता है वो यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, उससे ही जो आइसक्रीम है एकदम रेडीमेड जो हम बाहर से फैमिली पैक वगैरह लाते हैं ना उसकी तरह ही बनकर रेडी होती है। इसमें हम कुछ ड्रॉप वेनिला एसेंस के डालेंगे। जो वेनिला एसेंस डालना है वो भी ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो आप डाल भी सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हो। इसमें हम जो फूड कलर मिक्स करेंगे वो भी डालना ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डाल भी सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब इतने हमें इसे बीट करना है कि ये अच्छी तरीके से जितना हमने क्रीम लिया उससे दो गुना या तीन गुना जब क्रीम अच्छी तरीके से फॉर्मी हो जाए यानी फूल जाए उतना हमें अच्छे तरीके से करना है। जब हम इसे बीटर मशीन को उठाए तो जो क्रीम है अच्छी तरीके से थिक हो जाए। जो रनी कंसिस्टेंसी की क्रीम रहेंगी तो इसकी जो क्रीम है मतलब कि आइसक्रीम है तो एकदम क्रीमी नहीं बनेगी। तो इस अच्छी तरीके से बीट करना है, क्रीम को थिक करना है। अब क्रीम अच्छी तरीके से थिक होने के बाद में जो कस्टर्ड है एक घंटा हो चुका था और कस्टर्ड अच्छी तरीके से सेट हो चुका था। हमें फ्रीज़र में नहीं रखना था, सिर्फ फ्रीज़ में रखना था एक घंटा, ताकि कस्टर्ड अच्छी तरीके से चिल्ड चिल्ड होने के बाद में हम इस क्रीम में कस्टर्ड को डालेंगे और सात से आठ मिनट अच्छी तरीके से बीट करेंगे। जब तक कि क्रीम की तरह कस्टर्ड और क्रीम थिक ना हो जाए उतनी देर हमें बीट करना है। अब इसमें हम क्या करेंगे, one drop yellow food colour डालेंगे, क्योंकि कस्टर्ड का कलर एकदम लाइट हो चुका था। जैसे जैसे क्रीम फूलते जाएंगे वैसे वैसे जो ये आइसक्रीम है इसका जो कलर है लाइट होते जाएगा। तो हम इसमें एक ड्रॉप लेमन कलर डालेंगे। डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डाल भी सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। और फिर से पाँच से सात मिनट तक हम इस आइसक्रीम को बीट करेंगे। और हमें बीट इतना करना है जैसे हम केक के लिए क्रीम बीट करते हैं ना उसी तरीके से हमें बीट करना है। अगर आइसक्रीम की जो कंसिस्टेंसी है वो रनी रहेंगी तो इसमें आइस क्रिस्टल रह जाएंगे और जो रेडीमेड हम फैमिली पैक वगैरह मंगाते हैं तो उस तरीके की एकदम क्रीमी आइसक्रीम नहीं बनेंगी। तो इसलिए हमें आइसक्रीम को अच्छी तरीके से थिक बनाना है। हम स्पैचुला में लेकर आपको बताएंगे कि आइसक्रीम की थिकनेस किस तरीके की होनी चाहिए। इस तरीके की आइसक्रीम की थिकनेस होनी चाहिए। अगर हम आइसक्रीम को एकदम रनी कंसिस्टेंसी में बनाएंगे तो आइसक्रीम अच्छी नहीं बनेगी। एकदम अच्छी तरीके से हमें जो आइसक्रीम है उसे बीट करना है। और बीट करने के बाद में हम क्या करेंगे, इस बाउल के ऊपर सिल्वर पेपर लगा देंगे और अच्छी तरीके से बाउल को सिल्वर पेपर से कवर कर देंगे और फिर से एक से डेढ़ घंटे के लिए हमें इसे फ्रीज़र में रखना है। सिर्फ हमें इसे ठंडा करना है। अभी भी इसमें हमें आइस नहीं बनाना है या एकदम जो आइसक्रीम की तरह जम जाती है आइसक्रीम उस तरीके से नहीं बनाना, सिर्फ हमें इसे एकदम चिल्ड करना है ताकि हम इसे डबल बीट करें तो जो ये आइसक्रीम है वो एकदम अच्छी तरीके से थिक हो जाए। अब यहाँ पर एक घंटा हो चुका था और जो आइसक्रीम थी देखिएगा इस, इस तरीके की कंडीशन है अभी आइसक्रीम की, यानी अभी थोड़ी सी कंसिस्टेंसी है आइसक्रीम की। अब हम क्या करेंगे, फिर से इसे सात से आठ मिनट के लिए हम बीट करेंगे। आइसक्रीम बनाने में सबसे ज़्यादा बात पर ज़ोर हमें यही देना है कि हमें जो बीट है वो बहुत अच्छी तरीके से करना है। जितनी अच्छी तरीके से हम आइसक्रीम को बीट करेंगे उतनी ही अच्छी आइसक्रीम सेट होंगी। तो हम यहाँ पर अच्छे तरीके से सात से आठ मिनट तक के बीट करेंगे और आपको बताएंगे कि आइसक्रीम की जो कंसिस्टेंसी है वो किस तरीके की चाहिए। तो देखिए गाइस, यहाँ पर जो आइसक्रीम की कंसिस्टेंसी है तो वो हमारे जो हम केक के लिए बीट करते हैं ना उसी तरीके की हमें आइसक्रीम की कंसिस्टेंसी चाहिए। तो देखिए गाइस, इस, इससे पहले हमने आपको स्पैचुला में लेकर बताया तो कितनी रनी कंसिस्टेंसी थी। अब स्पैचुला में से बिल्कुल भी जो आइसक्रीम है वो नीचे गिर टपक भी नहीं रही और गिर भी नहीं रही। तो इस कंडीशन में हमें आइसक्रीम को सेट करना है। अब सेट करने के लिए हम कोई भी एयर टाइट कंटेनर लेंगे और इसे सेट करेंगे। हम इस तरीके का एक कांच की जो डिश होती है वो लेंगे और इसमें अच्छे तरीके से आइसक्रीम को सेट कर लेंगे। और इसके ऊपर जो है लिड नहीं है तो हम क्या करेंगे, जो सिल्वर पेपर होता है ना उससे बहुत ही अच्छी तरीके से कवर लेंगे। अगर आपके पास में जो कंटेनर है उस पर अच्छी तरीके से लिड हो तो लिड लगाने के बाद में सेट होने के लिए फ्रीज़र में सात से आठ घंटे के लिए हमें रखना है। सात से आठ घंटे में फ्रीज़र में बहुत ही अच्छी तरीके से आइसक्रीम सेट हो जाती है। और जितनी हमारे पास में जो इसकी डिश थी तो उसमें हमने निकाल लिया, कंटेनर में जो बची हुई है तो हम एक एयर टाइट कंटेनर लेंगे और उसमें डालेंगे और उसके ऊपर भी हम सिल्वर पेपर लगाएंगे और उसके ऊपर फिर हम इसका जो लीड है वो अच्छी तरीके से कवर कर देंगे और इसे सात से आठ घंटे के लिए या छः से सात घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। तो देखिए गाइस, यहाँ पर हमने रात में ही आइसक्रीम बना के रख दी थी तो हमने रात भर इसे फ्रीज़र में रख दिया था और ये कितनी अच्छी तरीके से दूसरे दिन सुबह में सेट हो चुकी थी। बहुत ही अच्छी तरीके से सेट भी हो चुकी थी और बहुत ही क्रीमी बनी थी। ऐसा नहीं कि इसमें कुछ आइस क्रिस्टल बने हो या इसकी कंसिस्टेंसी रनी रह गई हुई। जितनी अच्छी देखने में उससे कई ज़्यादा टेस्टी खाने में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में बनकर रेडी होती है, बहुत कम बजट में बनकर रेडी होती है। ऐसे कोई चीज़ नहीं है जो हमें बाहर से लाने की ज़रूरत हो। जो भी हमारे पास में डेकोरेशन के लिए चीज़ें घर में पड़ी हुई हम वो डेकोरेट कर सकते हैं। हमारे पास में टूटी फूटी अवेलेबल थी तो हमने टूटी फूटी से इसे डेकोरेट कर दिया। आपके पास में जो भी चीज़ अवेलेबल हो तो आप उस चीज़ से डेकोरेट कर सकते हैं। तो लीजिए गाइज़, यहाँ पर बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी और ठंडी ठंडी आइसक्रीम रेडी। गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है तो सबसे पहले आइसक्रीम की रेसिपी एकदम कम बजट में इतने कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में आपको हमने ये रेसिपी बताई है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आपके रिलेटिव में भी शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। video watch करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।